Hello friends, मैं आप लोगों का अपने educational channel पे स्वागत करता हूँ। फ्रेंड्स, जैसा कि आप सबको मालूम है कि बिहार बोर्ड ने अपने ऑफिशियल वेबसाइट पर मॉडल सेट को जारी कर दिया है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Class 10th science के मॉडल पेपर के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के ए टू जेड सॉल्यूशन के बारे में। जी हाँ दोस्तों, इसमें हम सारे प्रश्नों को देखने वाले हैं और उसके सॉल्यूशन को समझने वाले हैं, साथ ही साथ उसको एक्सप्लेन करके भी समझने वाले हैं। तो मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहें ताकि आप जो है अपने एग्जाम में अच्छा नंबर स्कोर कर सकें। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले यहाँ पर देख सकते हैं कुछ बेसिक जानकारी यहाँ पर दी गई है जो जनरली आप लोग जानते हैं। इसमें मैं अपने वक्त को नहीं गवाता हूँ, मैं आगे चलता हूँ पहले नंबर प्रश्न की तरफ। तो यहाँ से आप देख सकते हैं पहला नंबर सवाल क्या है, किस दर्पण की फोकस दूरी ऋणात्मक होती है, यानी किस दर्पण की फोकस दूरी माइनस होती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, यानी अवतल दर्पण। उसके बाद अगला प्रश्न है आपका, दर्पण की फोकस दूरी एफ और वक्रता त्रिज्या आर में क्या संबंध है। तो इसका भी आपका राइट आंसर हो जा-, हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी एफ बराबर आर बाई टू। और इसको क्वेश्चन को घुमा करके भी इस तरीके से पूछ सकता है कि ऐसे ऑप्शन रह सकता है आर बराबर टू एफ। तो जो भी ऑप्शन इसमें से आपको मिले ये दोनों ऑप्शंस में, तो उस ऑप्शन में से तो आप उसको टिक कर सकते हैं। अगला प्रश्न है आप, आपका सामान्य दृष्टि के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी होती है। तो यहाँ पर स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी होती है आपका 25 सेंटीमीटर। और आपको सवाल को इस तरीके से घुमा सकता है कि सामान्य दृष्टि के लिए स्पष्ट दृष्टि की अधिकतम दूरी कितनी होती है। तो अधिकतम दूरी अनंत तक इंसान देख सकता है अगर उसके रास्ते में कोई अवरोध ना आए। तो यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद है आपका श्वेत प्रकाश का कौन सा रंग, अ, या वर्ण किसी प्रिज्म से गुजरने के पश्चात सबसे कम झुकता है। तो यहाँ पर आपका क्वेश्चन नंबर 4 का जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी लाल। जैसा कि हम सबको मान जानते हैं कि लाल रंग का तरंग दैर्ध्य मैक्सिमम होता है, जिस वजह से ये जो है प्रिज्म से गुजरने के बाद पश्चात बहुत कम झुकता है। उसके बाद अगला सवाल है, मानव आँख की रेटिना द्वारा बनाई गई छवि होती है। तो क्वेश्चन नंबर 5 का आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी आभासी और उल्टा, यानी काल्पनिक और उल्टा प्रतिबिंब बनाता है, फिर हमारा माइंड उस वस्तु को सीधा करके हमको दिखाता है, यानी option number C your right answer. अगला है आपका आकाश का रंग नीला प्रतीत होता है। तो क्वेश्चन नंबर 6 का आपका सही आंसर हो जाएगा option number, option number B, यानी प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण ये रंगों को क्या करता है, बिखेर देता है। That's why the colour of sky appears due to the scattering of light, यानी option number B your right answer. अगला है आपका किस दर्पण से वस्तु का प्रतिबिंब बड़ा बनता है। तो क्वेश्चन नंबर 7 का आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी अवतल दर्पण। उसके बाद है आपका निम्नलिखित में कौन सा लेंस निकट, निकट दृष्टि दोष को ठीक करने के लिए उपयोग, उपयोग किया जाता है। तो क्वेश्चन नंबर 8 का आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी अवतल लेंस, यानी option number C your right answer. अगला है आपका निम्नलिखित में कौन सा उपकरण विद्युत धारा की उपस्थिति को दर्शाता है। तो जो है आपका यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 9 का आपका सही जवाब हो जाएगा क्वेश्चन नंबर, अ, क्वेश्चन नंबर 9 का आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी जनरेटर।
उसके बाद आपका दाएं हाथ के अंगूठे के नियम को किसने प्रतिपादित किया था? तो यहाँ पर आपका दस का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी फ्लेमिंग के, आपने इसको पढ़ा भी होगा, फ्लेमिंग के दाहिने दाहिने हस्त का नियम, यानी option number B your right answer. अगला आपका विभवांतर का ऐसा ही मात्रा क्या होता है? क्वेश्चन नंबर ग्यारह का आपका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए यानी वोल्ट। उसके बाद अगर अगले प्रश्नों की बात करें तो यहाँ पर अगला प्रश्न है आपका क्वेश्चन नंबर बारह, निम्नलिखित में किस संयोजन द्वारा प्रतिरोध प्रतिरोध का मान बढ़ता है? तो यहाँ पर आपका क्वेश्चन नंबर बारह का आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी श्रेणीक्रम संयोजन। उसके बाद है आपका चुंबकीय बल रेखा की प्रकृति होती है। तो चुंबकीय बल रेखा की जो प्रकृति होती है ये काल्पनिक रेखा होता है, यानी तेरह का भी आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद अगले सवाल की बात करें, एक किलो वाट घंटा किसके बराबर होता है? तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर चौदह का आपका सही जवाब हो जाएगा three point six into ten to the power six joule, option number C your right answer. उसके बाद है आपका अगला अनवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत क्या है? तो यहाँ पर देख सकते हैं अनवीकरणीय ऊर्जा वैसे ऊर्जा को बोलते हैं जिसको एक बार, सॉरी नवीकरणीय ऊर्जा वैसे ऊर्जा को बोलते हैं जिसको इंसान जो है बार बार यूज़ कर सकता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सौर ऊर्जा क्या हो जाएगा, इसका सही जवाब हो जाएगा। उसके बाद है आपका कौन सा लेंस अपसारी, कौन से लेंस को अपसारी लेंस भी कहा जाता है? तो क्वेश्चन नंबर सोलह का आपका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए यानी अवतल लेंस। आपको सवाल इस तरीके से भी पूछ सकता है कौन से लेंस को अभिसारी लेंस कहा जाता है, तो उस सेंस में आपका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी उत्तल लेंस। उसके बाद आपका प्रकाश का प्राथमिक वर्ण, प्राथमिक वर्ण कौन है? तो क्वेश्चन नंबर सत्रह का आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी उपरोक्त सभी नीला हरा काला, ये सारे जो है सो आपके प्राथमिक वर्ण में आते हैं। उसके बाद अगर बात करें अगले प्रश्न की ओर, तो निम्नलिखित में कौन नेत्र का रंगीन भाग होता है? तो क्वेश्चन नंबर अठारह का आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कर्निया। उसके बाद अंडरस्टैंड, उसके बाद पहला आपका उन्नीस नंबर सवाल है आपका एक एच पी बराबर होता है तो सात सौ छियालीस वाट के यानी option number A your right answer. अगले प्रश्नों की अगर बात करें विशालक शीशा यानी मैग्नीफाइंग ग्लास होता है, तो यहाँ पर बीस नंबर का आपका सही जवाब हो जाएगा, ये एक प्रकार का उत्तल लेंस होता है यानी option number B your right answer. अगला है आपका जब किसी चालक तार से विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो गतिशील कण होता है, यानी क्वेश्चन नंबर आपका जो इक्कीस है ये यहाँ पर आपका गतिशील कण जो होता है सो जब किसी चालक तार से विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो गतिशील कण होता है, गतिशील कण होता है आपका इलेक्ट्रॉन। यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा क्वेश्चन नंबर इक्कीस का ऑप्शन नंबर डी। कहने का मतलब ये हुआ, यहाँ से एक बात आप अपने दिमाग में बैठा लें कि हमारे किसी भी पदार्थ से सिर्फ इलेक्ट्रॉन ही गति कर सकता है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन जनरली गति नहीं करते हैं। तो यहाँ पर इस तरीके से आप इस पॉइंट को याद रख सकते हैं। अगला आपका एम्पियर घंटा मात्रक होता है, क्वेश्चन नंबर बाईस का आपका सही, सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी आवेश का। उसके बाद आपका निम्नलिखित में कौन सा मात्रक वाट के बराबर होता है? तो यहाँ पर तेईस का आपका सही जवाब हो जाएगा जूल पर सेकेंड यानी ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद आपका विद्युत धारा का मात्रक होता है, तो विद्युत धारा का ऐसे मात्रक होता है एम्पियर। उसके बाद अगला सवाल है आपका ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी कौन है? तो यहाँ पर ग्लोबल वार्मिंग के लिए कई सारे रीजंस होते हैं, जिसमें यहाँ पर अमोनिया है, नाइट्रस ऑक्साइड है, उसके बाद ऑक्सीजन है। और यहाँ पर सबसे बड़ा जो इसका कारण होता है वो कार्बन डाइऑक्साइड है, क्योंकि ये होता क्या है कि ये इसके अंदर जो भी प्रकाश की किरणें आती हैं या प्रकाश के तरंग जो आते हैं उसको दीर्घ तरंगों में अपने अंदर अवशोषित कर लेता है। That's why इसी के कारण जो है सो हमारा धरती पर टेम्परेचर बढ़ जाता है। तो यहाँ पर आपका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी। अगला आपका शरीर में भोजन का पचना किस प्रकार की अभिक्रिया है? तो शरीर में भोजन का पचना आपका एक प्रकार की उपचयन अभिक्रिया यानी option number A your right answer. अगला आपका कली चूना पर जब जब जल डाला जाता है तो अभिक्रिया होती है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस का आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी उष्माक्षेपी, यानी इससे उष्मा निकलता है। वैसी रासायनिक अभिक्रिया जिससे उष्मा निकलता है उसको हम लोग बोलते हैं उष्माक्षेपी अभिक्रिया। तो यहाँ पर आपका अगला सवाल है, निम्नलिखित में कौन सबसे अधिक अभिक्रियाशील है? तो यहाँ पर सी यू है, एच जी है, ए जी है, ए यू है। फ्रेंड्स मैं आप लोगों को बताता चलूँ कि मैंने इस पर ऑलरेडी एक वीडियो बना रखा है अब अभिक्रिया की क्रिया यानी पदार्थों की अभिक्रियाशीलता को जानने के लिए। तो उसका लिंक आपको, उसका लिंक आप आई बटन से जा कर के देख सकते हैं, वहाँ आप इसको आसानी से समझ सकते हैं। इस क्वेश्चन में आपका क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस का आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी सी यू. उसके बाद आपका चूना जल का रासायनिक सूत्र होता है, तो क्वेश्चन नंबर उनतीस का आपका सही जवाब हो जाएगा option number D C A O H into two. अगला सवाल है आपका, कोई विलयन लाल लिटमस को नीला कर देता है उसका पीएच मान क्या होगा? तो यहाँ पर तीस का जो है आपका सही जवाब हो जाएगा तीस का ऑप्शन नंबर सी यानी सात पाँच, और ये पदार्थ क्या होगा? ये अम्लीय होगा। अगला है आपका अल्कोहल एल्काइन में कार्बन कार्बन के बीच कितने संबंध होते हैं? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी यानी इसमें ट्रिपल बॉन्ड बनता है, यानी ट्रिपल बॉन्ड बनता है एक कार्बन टू दूसरे कार्बन के बीच। अगला है आपका ग्लूकोज का आणविक सूत्र क्या होता है? तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर बत्तीस का आपका सही जवाब हो जाएगा C H C six H twelve O six, that is the chemical formula, molecular formula of glucose. अगला है आपका उच्च वसीय अम्लों के सोडियम लवण कहलाते हैं, तो यहाँ पर तैंतीस का आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी साबुन। अगला है आपका single bond C H O अभिक्रियाशील मूलक को कहते हैं, तो यहाँ पर आपका क्वेश्चन नंबर चौंतीस का आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि एल्डिहाइड, एल्डिहाइड समूह है। उसके बाद अगर उसके बाद अगर बात करें आवर्त सारणी के किसी आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर दाएं जाने पर तत्वों की परमाणु त्रिज्या, तो यहाँ पर पैंतीस का आपका सही जवाब हो जाएगा, ये घटती चली जाती है यानी डिक्रीज करती चली जाती है। अगला है आपका निम्नलिखित तत्वों में तत्वों को उनके अधातु अधातु गुण के अनुसार बढ़ते क्रम में सजाएं, तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स का आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। पहले घट सब सबसे ज़्यादा जो होता है सो सॉरी सबसे कम होता है लिथियम में, उसके बाद बेरिलियम में, उसके बाद कार्बन में, उसके बाद ऑक्सीजन में, उसके बाद फ्लोरीन में, यानी option number B your right answer. उसके बाद अगर बात करें सिलिकॉन क्या है, तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर आपका सैंतीस का आपका सही जवाब हो जाएगा सिलिकॉन एक प्रकार का उपधातु है। अगला है आपका निम्नलिखित में कौन विद्युत धनात्मक तत्व है, तो यहाँ पर अड़तीस का आपका सही जवाब हो जाएगा, अड़तीस का आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी एन ए सोडियम। उसके बाद आपका टिहरी बांध का निर्माण किस प्रदेश में किया गया था, तो यहाँ पर उनचालीस का आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी उत्तराखंड।
अगला है आपका निम्नलिखित में किस धातु को केरोसिन में डुबो कर रखते हैं? तो यहाँ पर आपके ऑप्शन है मैग्नीशियम, सोडियम, पारा, टंगस्टन। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर चालीस का आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी सोडियम। ये बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव, ये सेंसिटिव एलिमेंट होता है, दैट्स वाई इसको हम लोगों को केरोसिन तेल में डुबो करके रखना होता है। अपमार्जक से बनाए जाते हैं, तो यहाँ पर इकतालीस का आपका सही जवाब हो जाएगा शैम्पू, सॉरी अपमार्जक से आपके बनाए जाते हैं। यहाँ पर इसके सही जो है सो इसका सही जवाब हो जाएगा क्वेश्चन नंबर इकतालीस का आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी उपरोक्त सभी। यानी एक सिंपली आप समझ लीजिए कि डिटर्जेंट से क्या क्या बनाया जाता है, तो सर्फ एक्सेल भी बनता है, इजी सर्फ भी बनता है, शैम्पू बनता है, इनमें से सभी बनता है। अगला आपका सौर सेल में किसका उपयोग होता है? तो क्वेश्चन नंबर बयालीस का आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि सिलिकॉन। अगला है आपका तैंतालीस का, निम्नलिखित में किसका उपयोग खाना बनाने वाले ईंधन के रूप में न, रूप में नहीं होता है? इसमें ऑप्शन है C N G, L P G, biogas और कोयला। तो यहाँ पर तैंतालीस का आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी सी एन जी। ये वाहनों में डाला जाता है मुख्य रूप से। इसमें देखिए two C U plus O two, तो यहाँ पर क्या हो रहा है, ऑक्सीकरण हो रहा है, अपघटन हो रहा है, उदासीनीकरण हो रहा है या विस्थापन हो रहा है। तो चौवालीस का आपका सही जवाब हो जाएगा ऑक्सीकरण, यानी इसमें जो है ऑक्सीजन जुड़ रहा है, सॉरी घट रहा है। अगला सवाल आपका निम्नलिखित में कौन सा समीकरण संतुलित नहीं है, यानी आपको बताना है कि इसमें अभिकारक का द्रव्यमान और उत्पाद का द्रव्यमान किसमें बराबर नहीं है। तो इसका जवाब आप लोग हमारे कमेंट बॉक्स में लिखें। हम जानना चाहते हैं कि आप लोगों कितना ज़्यादा प्रिपरे आप, आप लोगों का प्रिपरेशन कितना ज़्यादा अच्छा है, तो इसके आंसर्स हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगला क्वेश्चन है आपका हमारा फोर्टी सिक्स का, उदासीन विलयन का मान कितना होता है? तो उदासीन विलयन का मान होता है ऑप्शन नंबर ए यानी सेवन, उदासीन विलयन का मान सात होता है। निम्नलिखित सात से नीचे जैसे ही घटेगा तो वो अम्लीय होगा, सात से ऊपर जैसे ही बढ़ेगा तो वो क्षारीय हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस का है, निम्नलिखित में कौन दुर्बल अम्ल है? तो क्वेश्चन नंबर सैंतालीस का आपका सही जवाब होगा C C H three C O H, यानी option number C your right answer. Cryolite अयस्क है, तो क्वेश्चन नंबर अड़तालीस का आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी एल्यूमिनियम का। उसके बाद है आपका पोटेशियम की परमाणु संख्या होती है, ये बहुत ही ज़्यादा आसान प्रश्न है, पोटेशियम की परमाणु संख्या नाइनटीन। उसके बाद आपका फॉर्मिक अम्ल का I U P I U P S C name क्या है? तो यहाँ पर पचास का आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर है यानी मेथनोइक एसिड। अगला आपका इथाइल अल्कोहल का अनुसूत्र होता है, तो इक्यावन का आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि C two H five O H. अगला सवाल है आपका एल्काइन कौन होता है? तो यहाँ पर देखिए एल्काइन, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर बावन का आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी यहाँ पर सिंपली समझिए कि carbon to carbon triple bond बंद कर रहा है, एक हाइड्रोजन इससे जुड़ रहा है और एक हाइड्रोजन इससे जुड़ रहा है, तो यहाँ पर सी टू एच टू यहाँ पर जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है आपका तिरपन का चीनी का आणविक चीनी का रासायनिक सूत्र होता है, तो यहाँ पर तिरपन का आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी C twelve H twenty two O eleven, that is the chemical formula of sugar. Acetylene में कार्बन कार्बन के बीच सहसंयोजक बंधन की संख्या क्या होती है? तो यहाँ चौवन का आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी सेवन। अगला है आपका पचपन का श्वसन के अध्ययन के लिए उपयोग किए जाने वाले बीज हैं, सूखे बीज, अंकुरित बीज, उबला हुआ बीज या कुचले हुए बीज। तो यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी अंकुरित बीज, सॉरी। उसके बाद अगला सवाल है आपका, मानव वृक्क किस प्रणाली का एक हिस्सा है? तो मानव वृक्क एक प्रकार के प्रणाली का हिस्सा, that is known as the exertion यानी उत्सर्जन। अगला आपका, पौधे में जाइलम निम्नलिखित में से किसके परिवहन के लिए जिम्मेदार होता है? बोलो, बोलो जी। पौधे में जाइलम जिम्मेदार होता है आपका। फ्रेंड्स ये बहुत ही ज़्यादा आसान प्रश्न है, ये जो है आपका बहुत ही ज़्यादा आसान प्रश्न है, मैं आप लोगों से जानना चाहता हूँ, दैट्स वाई ये क्वेश्चन जाइलम या फ्लोएम से क्वेश्चन आपके हर एग्जाम में पूछे जाते हैं। मैं इसका आंसर आप लोगों को बता दे रहा हूँ। संतावन का आपका सही जवाब होता है, ये जाइलम द्वारा जड़ से जल और खनिज लवण पहुँचाया जाता है पत्तियों तक, यानी ऑप्शन नंबर ए पानी। अगला आपका, श्वसन के दौरान कौन सी गैस निकलती है? तो श्वसन के दौरान कौन सी गैस निकलती है, बहुत आसान प्रश्न है। क्वेश्चन नंबर अंठावन का ऑप्शन नंबर है यानी कार्बन डाइऑक्साइड। अगला सवाल आपका, फलों के पकने के लिए निम्नलिखित में किससे नियंत्रित किया जा सकता है, किससे नियंत्रित किया जाता है? यानी उनसठ का आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी इथिलीन। अगला सवाल है आपका, न्यूरॉन का वह हिस्सा जहां जानकारी हासिल की जाती है, तो यहाँ पर साठ का आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी डेंड्राइट। अगला सवाल है आपका, निम्नलिखित में से कौन आपातकाल का हार्मोन है? तो एड्रेनलिन है, एस्ट्रोजन है, पारा, पाराथार्मोन है, कैलिस्टोमेसिन है। तो यहाँ पर इकसठ का आपका सही जवाब होगा एड्रेनलिन। अगला है आपका, निम्नलिखित में कौन सी अनैच्छिक क्रिया नहीं है? यानी वैसी कौन सी, इन सब में से वैसी कौन सी क्रिया जिसको आप कंट्रोल, कंट्रोल कर सकते हैं? तो उल्टी को, अत्यधिक लार का निकलना, दिल का धड़कना या चबाना। तो यहाँ पर आप सिंपली इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इसको आप कंट्रोल कर सकते हैं। जितना मन होगा आप चबाइएगा, नहीं मन होगा नहीं चबाइएगा। मानव में गर्भ की अवधि कितनी होती है? तो तिरसठ का आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर यानी two seventy days plus minus five days. Ganga action plan कब शुरू हुआ था? तो चौंसठ का यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि 1985। अगला सवाल है आपका 65 का, मुकुलन द्वारा अलैंगिक जनन निम्नलिखित में निम्नांकित, निम्नांकित किसमें होता है? तो यहाँ पर पैंसठ का आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी ईस्ट में। अगला सवाल है आपका, निम्नलिखित में कौन सी बीमारी श्वसन तंत्र से संबंधित है? तो छियासठ का आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी बी और सी दोनों। तो यहाँ पर टीबी और निमोनिया ये आपके श्वसन तंत्र से संबंधित बीमारियां हैं। अगला है, मनुष्य और अन्य मांसाहारी जीव निम्नलिखित में से किसका पाचन नहीं कर पाते हैं? तो यहाँ पर ऑप्शन है प्रोटीन, वसा, सेल्यूलोज। तो यहाँ पर इसका सड़सठ का आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी सेल्यूलोज। ये सिर्फ जो है सो आपके एनिमल्स ही इसको डाइजेस्ट कर सकते हैं, सॉरी शाकाहारी जीव ही इसको डाइजेस्ट कर सकते हैं, यानी जो भी शाकाहारी जीव होता है वही सेल्यूलोज को डाइजेस्ट कर सकता है। अगला आपका ब्रेन हैमरेज का मुख्य कारण है, 68 का आप सही जवाब हो जाएगा हाइपो हाइपोटेंशन यानी option number A your right answer. अगला सवाल है आपका, विश्व निम्न में से परजीवी पादप का उदाहरण क्या है? तो उनहत्तर का आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कस्कुटा।
अगला आपका हृदय से रक्त के संपूर्ण शरीर में पंप किया जाता है तो फेफड़ों द्वारा, निलय द्वारा, अलिंदों द्वारा या इनमें से सभी द्वारा। तो यहाँ पर सत्तर का आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि अलिंदों द्वारा। अगला सवाल है आपका हाइड्रा में अलैंगिक जनन की विधि क्या होती है? तो यहाँ पर इकहत्तर का आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी हाइड्रा में मुकुलन होता है। आपका अगला सवाल है जनन संचारित रोग क्या है? तो यहाँ पर जितने भी ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बहत्तर का आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला है आपका पुष्प का सबसे बाहरी भाग क्या होता है? तो यहाँ पर तिहत्तर का आपका सही जवाब हो जाएगा। जो बाहरी भाग कहा जा रहा है तो बाह्य मतलब होता है बाहरी, तो यहाँ पर बाह्य और दलपुंज, ये आपका सही जवाब हो जाएगा। अगला आपका ब्लड समूह ए में कौन सा एंटीबॉडी होता है? तो यहाँ पर चौहत्तर का आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी ए। इसको भी मैंने अच्छे से डिफाइन करके वीडियो बना रखा है, आपको वीडियो के आई बटन से जा करके देख सकते हैं। अगला सवाल है आपका सिक्सटी सेवेंटी फाइव नंबर, रक्त में ग्लूकोज की मात्रा निम्नलिखित में कौन कौन नहीं नियंत्रित करता है? तो इसके ऑप्शन से इंसुलिन, ग्लू ग्लूकागन, गैस्ट्रिन या सेमेस्ट्रोस्टेनिन। तो यहाँ पर आपका पचहत्तर का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला सवाल है आपका पादप वृद्धि हार्मोन है जिम्बरेलिन, एंड्रेलिन, इंसुलिन या थायरोक्सिन। तो यहाँ पर छिहत्तर का आपका सही जवाब हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला सवाल है आपका हार्मोन स्रावित होता है, तो यहाँ पर सतहत्तर का आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अंतर्स्रावित ग्रंथि से। अगला सवाल है आपका 78 का मनुष्य के मुख्य गुहा में कितने जोड़े लार ग्रंथियां पाई जाती है? तो 78 का आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी तीन। अगला सवाल है आपका एंड्रोजेन है 79, तो ये एक विशेष प्रकार का हार्मोन होता है जो महिलाओं में उपस्थित होता है, यानी ये फीमेल हार्मोन है। मटर को अपने प्रयोग के लिए किसने चुना था? तो ये मेंडल ने चुना था, यानी ऑप्शन नंबर ए। ठीक है जी, मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। Thank you very much.